क्या डायबिटीज़ के मरीज़ मक्का खा सकते हैं? मक्का यानी कि मेज़ या फिर कॉर्न। तो कुछ लोगों ने मेरे से ये सवाल किया है कि डॉक्टर साहब ज़रा बताइए हमें कि मक्का खा सकते हैं क्या अगर हमको डायबिटीज़ है। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि क्या डायबिटीज़ के मरीज़ मक्का खा सकते हैं या नहीं खा सकते। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर anupam ghosh है, मैं एक diabetes coach हूं और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो आज हम एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं जो काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन रहता है कि डायबिटीज़ है तो मक्का खाए या ना खाए, क्योंकि मक्का जो है वो भी एक स्टार्ची वेजिटेबल है और काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन रहता है कि मक्का खाए या ना खाए। तो आज के वीडियो में ये सारे कन्फ्यूजन जो है आपका क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले जान लीजिए मक्का का ग्लाइसेमिक इंडेक्स क्या है। तो मक्का का ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो 52 है। 52 ग्लाइसेमिक इंडेक्स वैसे तो लो कैटेगरी में आता है, लेकिन अगर आप कंपेयर करेंगे बाकी वेजिटेबल से तो थोड़ा सा ज़्यादा रहता है, लेकिन 52 फिर भी कम है, लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स फूड में आता है। लेकिन ग्लाइसेमिक इंडेक्स जैसे कि आप सबको अभी पता हो गया है कि सब कुछ नहीं होता है, ग्लाइसेमिक लोड पे फोकस करना होता है। तो अगर मैं एक पोर्शन यानी कि अगर मैं 100 ग्राम की बात करूं तो 100 ग्राम मक्के में आपको तकरीबन 21 ग्राम कार्बोहाइड्रेट मिलेगा। तो उस हिसाब से अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो 100 ग्राम का ग्लाइसेमिक लोड जो है वो तकरीबन 10-11 के आसपास आ जाएगा। तो 10 और 11 जो है वो आप कह सकते हैं कि इंटरमीडिएट या मीडियम ग्लाइसेमिक लोड में आता है। तो थोड़ा सा अगर आप उसकी क्वांटिटी कम कर देंगे तो उसको आप लो कैटेगरी में भी लेके आ सकते हैं, लो ग्लाइसेमिक लोड। इसका मतलब है कि अगर आप 100 ग्राम से थोड़ा सा कम रखेंगे यानी कि 70 ग्राम, 80 ग्राम या 90 ग्राम, तो उसका ग्लाइसेमिक लोड जो है 10 के नीचे आ जाएगा। और अगर 10 का नीचे ग्लाइसेमिक लोड किसी भी फूड आइटम का होता है तो वो आपका शुगर लेवल को तेज़ी से नहीं बढ़ाएगा। तो अगर आप मक्का खाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल खा सकते हैं, 100 ग्राम के आसपास आप खाइए, लेकिन 100 ग्राम से ज़्यादा मत खाइए। अगर उससे ज़्यादा खाएंगे तो आपका शुगर लेवल को बढ़ा सकता है। तो हमेशा जब भी कुछ खाए तो आप एडजस्ट करके देखिए कि आपके बॉडी कितना टॉलरेट कर सकता है। किसी लोगों में देखा गया है कि अगर वो 50-60 ग्राम मक्का खाते हैं तो भी शुगर बढ़ जाता है। तो आपको पहले ट्राई करके देखना पड़ेगा कि कितना क्वांटिटी तक आप टॉलरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो 100 ग्राम मैं रिकमेंड करता हूं कि आप खाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप 100 ग्राम खाते हैं और आपका शुगर लेवल बढ़ता है तो आपको क्वांटिटी कम करना पड़ेगा। तो ये केस टू केस डिपेंड करता है, सारे लोगों के लिए एक जैसा नहीं होता है, सबका बॉडी जो है अलग होता है और इसी के हिसाब से आपको अपना एडजस्ट करना पड़ता है। किसी का शुगर लेवल बढ़ता है, किसी का शुगर लेवल नहीं बढ़ता है। तो जो मैं आप लोग को बता रहा हूँ वो बेसिकली साइंटिफिक स्टडीज़ के ऊपर जो भी रिसर्च हुआ है, जो भी इन जनरल होता है, जो एवरेज लोगों के साथ होता है वो बताता हूँ। लेकिन हमेशा हर चीज़ जो है वो specific individual to individual vary करता है, तो आपको भी ट्राई करके देखना चाहिए कि मक्का खाने से आपकी शुगर बढ़ता है या नहीं बढ़ता है। अगर बढ़ता है तो आपके लिए मक्का सही नहीं है, और अगर नहीं बढ़ता है तो आप बिल्कुल मक्का खा सकते हैं, क्योंकि मक्का का फ़ायदा भी है, क्योंकि उसमें बहुत सारे और न्यूट्रिएंट्स है, जैसे कि विटामिन्स है, मिनरल्स है, ठीक है, जो आपके सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। मक्का में आपको रेजिस्टेंट स्टार्च मिलता है और रेजिस्टेंट स्टार्च आपके बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है, वो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है, आपके जो गुड बैक्टीरिया है उसके ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा है। अगर आपको कंस्टिपेशन की शिकायत है उसके लिए रेजिस्टेंट स्टार्च बहुत अच्छा है, और रेजिस्टेंट स्टार्च अगर आप खाते हैं तो आपकी शुगर लेवल तेज़ी से नहीं बढ़ता है। ये बहुत सारे साइंटिफिक स्टडीज़ में देखा गया है और मक्के में अच्छा खासा रेजिस्टेंट स्टार्च होता है, तो डायबिटीज़ के मरीज़ मक्का ज़रूर खा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मक्के में और भी बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स है, जैसे कि ल्यूटिन है या फिर जियाजेंथिन है, जो आपको आँखों के लिए बहुत अच्छा है। पॉलीफिनॉल्स होता है उसमें, एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है, तो आपको कभी भी इन्फेक्शन हो गया या इन्फ्लेमेशन हो गया, उसको लड़ने के लिए एंटीऑक्सीडेंट्स की ज़रूरत होती है। तो एंटीऑक्सीडेंट आपके बॉडी को प्रोटेक्ट करता है, आपके बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है, आपके हेल्थ सिस्टम के लिए बहुत ज़रूरी है, आपके इम्यून सिस्टम के लिए ज़रूरी है। तो हर वो चीज़ आपको खाना चाहिए जिसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, ठीक है। साथ ही साथ इसमें पोटेशियम, मैग्नीशियम भी आपको मिलता है। तो जैसे कि मैंने आपको हमेशा बताया कि पोटेशियम, मैग्नीशियम की ज़रूरत है, तो एक चीज़ में आपको पोटेशियम, मैग्नीशियम पूरी मात्रा में नहीं मिलेगा। तो इसीलिए जब आप ये सारे चीज़ इन्वॉल्व करके खाएंगे, मक्का भी खा लिया, कुछ और भी खा लिया जहाँ पे पोटेशियम मिलता है, तो आपकी पूरी दिन की रिक्वायरमेंट जो है वो पूरा हो जाता है। और पोटेशियम, मैग्नीशियम जो मक्के में मिलता है वो आपके सेहत के लिए बहुत अच्छा है, ब्लड शुगर रेगुलेशन के लिए बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए मक्का ज़रूर खाइए अगर आपको डायबिटीज़ है। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना है, मक्के से जो भी चीज़ बना हुआ है, फॉर एग्ज़ाम्पल मक्के का फ्लोर, मक्के का आटा, वो आपको अवॉइड करना है। कॉर्नफ्लावर जिसे हम बोलते हैं उसको आपको अवॉइड करना है। कॉर्नफ्लेक्स जो काफ़ी लोगों को लगता है कि हेल्दी है, कॉर्नफ्लेक्स बिल्कुल भी हेल्दी नहीं है, उसकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत हाई होता है, उससे आपकी शुगर लेवल बढ़ेगा। तो कॉर्नफ्लेक्स आप लोग को नहीं खाना है, जो होल कॉर्न है उसको आप खाइए, लेकिन उससे जो चीज़ बनते हैं, कॉर्नफ्लेक्स हो गया, पॉपकॉर्न हो गया, कॉर्नफ्लावर हो गया, वो आप लोग को अवॉइड करना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपको कुछ ना कुछ अच्छा जानकारी मिला होगा और इस वीडियो को देखने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप मक्का बिल्कुल खा सकते हैं। क्वांटिटी कम रखिए, 100 ग्राम से ज़्यादा मत रखिए और इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी कर सकता है। अगर आपका शुगर लेवल बढ़ता है तो मत खाइए, लेकिन अगर आपका शुगर लेवल नहीं बढ़ता है तो ज़रूर खाइए, क्योंकि इसमें और भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। मैं मिलूँगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।